हेलो, आपका स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। तो आज हम देखने वाले हैं D C E C E P E का जो है काउंसलिंग चल रहा है और जो है UGEAC का जो है काउंसलिंग चल रहा है और काउंसलिंग होने के बाद जो है कितना वैकेंट सीट अभी शेष बचा हुआ है। तो आप सभी से एक अनुरोध है कि आप सभी जो है इस वीडियो को फुल वॉच कीजिए, जिससे कि आपको पता चल जाए जो कितना वैकेंट सीट है। और जो है सबसे पहले हम देखने वाले हैं पीई और उसके बाद जो है वैकेंट रिपोर्ट देखने देखेंगे UGEAC का। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब और शेयर करना नहीं भूलिएगा अपने दोस्तों के साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो आप सभी देख सकते हैं यहाँ पर जो है फाइनली डाउनलोड होकर के आ चुका है और DCECE 2022 और यहाँ पर देख सकते हैं पीई और मॉपअप काउंसलिंग जो है वैकेंट रिपोर्ट आफ्टर काउंसलिंग नौ ग्यारह दो हज़ार बाईस। तो आप जो है इधर देखेंगे तो इंस्टीट्यूट नेम, इधर ब्रांच नेम और इधर जो है आपका वैकेंट सीट दिया गया है। तो आप अपने अनुसार देख लेंगे जो कौन से कैटेगरी में है आप। और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं सिविल इंजीनियरिंग, उसके बाद इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, इधर इधर इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग। तो आप अपने अनुसार देख लेंगे अपने डिस्ट्रिक्ट के अनुसार जो है कितना सीट कहाँ शेष बच रहा है। ठीक है, तो इस पीडीएफ को आपको जो है डाउनलोड करना होगा, उसके बाद आप जो है देख पाएंगे आसानी से। तो एक एक को बताना संभव नहीं है, लेकिन आप देख लीजिए जो है टोटल सीट कितना अभी जो है बच रहा है और अपने डिस्ट्रिक्ट के अनुसार जो है अभी देख सकते हैं। इधर मुंगेर हो गया, नवादा हो गया, शेखपुरा हो गया, सीतामढ़ी हो गया, इधर सिवान हो गया, सुपौल हो गया। तो इस तरह से जो है इधर आप डिस्ट्रिक्ट देख पाएंगे और टोटल वैकेंट सीट देख लीजिए कितना अभी शेष बचा हुआ है। ठीक है, तो चलिए नीचे चलते हैं और देखते हैं टोटल यहाँ पर वैकेंट सीट दिया गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर यूआर कैटेगरी में जो है 804 बचा हुआ है और इधर जो है 2208 शेष बचा हुआ है। और उसके बाद आप देख सकते हैं फिर नीचे चलेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग हो गया मुजफ्फरपुर। ठीक है, और उसके बाद नीचे चलते हैं और देख लेते हैं टोटल सीट कितना शेष बचा हुआ है। तो इधर थोड़ा मिस्टेक हो चुका है, यानी कि डबल लेटर छप गया है, तो उसको ध्यान इग्नोर करना है। और उसके बाद चलिए नीचे चलते हैं और सबसे नीचे आने के बाद आप देख पाएंगे यहाँ पर जो है सबसे नीचे आने के बाद इधर देख पाएंगे जो कितना वैकेंट सीट है। तो यहाँ पर हो गया 2975 सीट और इधर भी जो है टोटल आपका 2975 सीट वैकेंट है, जो कि ये सीट जो है यूआर कैटेगरी में सिर्फ और सिर्फ खाली है। और टोटल मिलाकर के आपका जो है यहाँ पर बनता है 5591 सीट जो है खाली है। और इधर यूआर कैटेगरी में जो है आपका उनचालीस सौ सतहत्तर सीट वैकेंट है अभी भी।
तो ये तो हो गया आपका जो है पीई कैंडिडेट का। आप ले चलते हैं आपको यूजी ईएससी के पीडीएफ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ओपन हो चुका है under graduate engineering admission counselling के लिए। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो है नौ ग्यारह दो हज़ार बाईस का लिस्ट है और यहाँ पर इंस्टीट्यूट नेम साइड में दिया गया है, इधर जो है ब्रांच नेम और जो है vacant seat report category के अनुसार आप अपना देख लेंगे, ठीक है। तो आप इस साइड में देख पाएंगे यहाँ पर जो है बख्तियारपुर में कितना सीट खाली है। यहाँ पर जो है फायर टेक्नोलॉजी सेफ्टी, उसके बाद जो है यहाँ पर मैकेनिकल इंजीनियरिंग, उसके बाद जो है थ्री डी एनिमेशन ग्राफिक। तो आप जो है अपने अनुसार देख लेंगे इस पीडीएफ को जो है डाउनलोड करके, और इस पीडीएफ का डाउनलोड करने का लिंक जो है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, ठीक है। तो आप देख लीजिए इसमें जो है टोटल vacant seat अभी जो है कितना बच रहा है, ठीक है। गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज सीहोर का है, और उसके बाद आप इधर आगे बढ़ेंगे तो सीतामढ़ी, अरवल, औरंगाबाद, इस तरह से जो है शो हो रहा है। तो चलिए नीचे चलते हैं, अभी काफ़ी vacant seat है, ठीक है। तो चलिए नीचे बढ़ने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं टोटल सीट शो किया गया है। ये यहाँ पर जो है यूआर कैटेगरी में जो है दो हज़ार तिरसठ सीट वैकेंट है और इधर जो है टोटल vacant seat जो है सत्तावन सौ नौ vacant seat है। और उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है नीचे चलेंगे तब देखते हैं नीचे कितना vacant seat है टोटल। तो सबसे नीचे आ जाएंगे और उसके बाद जो है vacant seat आप यहाँ पर देख पाएंगे। टोटल vacant seat जो है कितना, तो चौबीस सौ इक्कीस सीट इधर जो है यूआर कैटेगरी में वैकेंट है और इधर टोटल छियासठ सौ तीस यानी कि छः हज़ार छः सौ तीस vacant seat है अभी भी शेष बचा हुआ। अगर आपका counselling date दिया गया है तो ज़रूर जाइए काउंसलिंग सेंटर पर और काउंसलिंग करवाइए, और हो सके तो आपका जो है एडमिशन भी हो जाए। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब और शेयर करना नहीं भूलिएगा अपने दोस्तों के साथ, और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा जिससे कि नेक्स्ट वीडियो का लिंक आपको प्रोवाइड करा दिया जाए और वीडियो भी आपके पास उपलब्ध हो जाए, जब भी अपलोड हो नोटिफिकेशन भी पहुंच जाए। तो अपना ख्याल रखिए और हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thanks for watching this video.